नवमः पाठः। एषः शिक्षकः। क्या तुम जानते हो संज्ञा किसे कहते हैं?
हाँ, किसी वस्तु, व्यक्ति या स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं।
सही कहा। अच्छा तो कोई उदाहरण बताओ।
किताब, दिल्ली, रमेश आदि।
तो दिल्ली के बारे में वाक्य बताओ।
आ, दिल्ली में अलग-अलग प्रांत के लोग रहते हैं। दिल्ली हमारे देश की राजधानी है। दिल्ली में लाल किला है।
बहुत अच्छे, पर इन वाक्यों में कुछ नीरसता है।
वो कैसे?
देखो, बार-बार संज्ञा का प्रयोग करने से वाक्य कठिन, नीरस या प्रभाव रहित हो जाते हैं।
ओह, तो क्या करें?
हम इन वाक्यों को इस तरह भी कह सकते हैं, दिल्ली में अलग-अलग प्रांत के लोग रहते हैं। यह हमारे देश की राजधानी है। यहाँ लाल किला है।
माँ, आपने दिल्ली की जगह कुछ और शब्दों का प्रयोग किया, वो क्या है?
हाँ, मैंने संज्ञा की जगह पर जिन शब्दों का प्रयोग किया है उन्हें सर्वनाम कहते हैं। इससे वाक्य सरल और सुंदर लगते हैं। इसी तरह दूर और पास की वस्तु के लिए अलग-अलग सर्वनाम प्रयोग में लाए जाते हैं। आओ एक वचन के सर्वनाम शब्दों के बारे में जानते हैं। एषः चिकित्सकः, सः कः?
एषः शिक्षकः। सः चिकित्सकः भ्रमति। एषा मम अग्रजा मीना। सा का?
एषा मम पितामही, सा मीना पठति। एषः
मम जनकः। सः पठति। सा का? एषा मम माता। एषा पचति। तत् किम्? एतत् उपनेत्रम्। एतत् मित्रं च।
एतद् गृहम्, सः मित्रं लिखति। पाठ सारः। इस पाठ में पारिवेशिक शब्दों से परिचय कराया गया है। व्याकरणम संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले पद को सर्वनाम कहते हैं। संस्कृत में एषः तथा सः का अर्थ क्रमशः यह एवं वह के लिए किया जाता है। किम प्रश्नवाचक सर्वनाम है। मम, त्वम, अहम आदि भी सर्वनाम हैं। प्रथम पुरुष के सर्वनामों के रूप तीनों लिंगों में अलग-अलग चलते हैं।